गर्मियों के मौसम में बच्चे अक्सर आईस्क्रीम की मांग करते हैं बच्चे ही क्यों हमारा खुद का भी मन करते है कि कुछ ठंडी आईस्क्रीम या कुलफी खाएं अगर घर पर थोड़ी सी मेहनत करके फ्रेश और प्यूर कुलफी बनाई जा सकती है तो क्यों ना बनाई जाए आज कल हम कही तरह की आईस क्रीम खाने लगे हैं और इस कुलफी को हम बूलते जा रहे हैं बजार में जो कुलफी फालूदा मिलता है उसमें भी यही कुलफी होती है और आज मैं यही मलाई कुलफी की रेस्पी आपके साथ शेयर करने वाली हूँ इसे घर पर बनाना बहुत ही असान है तो चलिए शुरू करते हैं इससे पहले आप मेरे चैनल मॉनिकाज डियाई वाई को सबस्क्राइब कर लें तो सबसे पहले हम गैस पर रखेंगे एक हैवी पोटम वाला पैन या कड़ाई और उसमें डालेंगे एक लीटर दूद तो यहां पर मैंने एक लीटर दूद फुल क्रीम वाला यूज किया है अब मीडियम फ्लेम पर इसे दीरे दीरे करने देंगे यानी रिड्यूस होने देंगे बेसिकली हमें दूद को गाड़ा करना है पैन में साइड में जो भी मलाई लगती जाए उसे भी खुरच कर बीच में ही डालते जाए इससे दूद जल्दी गाड़ा हो जाएगा और आप दूद को गाड़ा मीडियम फ्लेम पर ही करें और बीच बीच में दूद को चलाते रहें ताकि दूद नीचे ना लगे अगर दूद नीचे लग गया तो कुलफी का सारा स्वात बिगड़ जाएगा अब तूद थोड़ा सा गाड़ा हो चुका है तो इसमें डालेंगे चीनी तो आदा कप मैंने इसमें चीनी डाल दी है चीनी को मिक्स करेंगे और साथ ही इसमें डाल देंगे आदा कप खोया, तो खोय से इसका टेस्ट तो बढ़िया बनेगा ही, साथ ही साथ ये गाड़ा भी होएगा, और इसका कलर भी बहुत अच्छा हो जाएगा, तो इन सब चीजों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे, और इसे और थोड़ी देर के ल आप कहेंगे कि मलाई कुलफी नाम है, लेकिन मलाई का अभी तक जिकर नहीं है, तो चलिए मलाई की तरह बढ़ते हैं, तो मैंने दूद के उपर से फ्रेश मलाई उतार ली है, आप घर की मलाई यूज कर सकते हैं, बाहर की क्रीम भी यूज कर सकते हैं, तो आदा कप मैंने घर की फ्रेश मलाई ले ली है अब इसको थोड़ा सा फैंट कर इस ठंडे किये हुए गाड़े दूद में हम इसमें डाल देंगे अभी तक खुलफी में हमने कोई भी फ्लेवर नहीं डाला है फ्लेवर के लिए आप इसमें रोज वाटर भी डाल सकते हैं यहां फिर आप इसमें इलाइची का पौडर डाल सकते हैं तो मैं यहां पर इसमें हाफ टी स्पून इलाइची का पौडर डालने वाली हूँ अगर आपके पास ilaichi powder नहीं है तो आप green ilaichi जो छोटी ilaichi होती होती हो से कूट कर उसके दाने कूट कर इसमें डाल सकते हैं एक बार इसे मैंने चम्मच से अच्छे से Mix कर लिया है अब इसको विसकर से अच्छे से फैंट लेंगे तांकि अच्छे से Mix हो जाए जो मलाईी हमने डाली थी तो अभी हमारा mixture कुलफी का त्यार हो चुका है तो अभी हम इसको मोल्ड में डालकर फ्रीज होने के लिए रखेंगे मार्किट में सिलिकॉन के मोल्ड मिलते हैं कुलफी जमाने के लिए बहुत अच्छे रहते हैं तो भी इनमें स्टिक लगा देंगे अधर आपके पास ऐसे मोल्ड नहीं है तो आप आइस ट्रे में या छोटे कांच के गिलास में या फिर डिस्पॉजबल गिलास में इसे जमा सकते हैं तो इस तरह से सारे मोल्ड में आइस क्रीम का मिस्टर डाल देंगे मोल्ड को थोड़ा सा टैप करेंगे और फिर इसे फ्रीजर में चार से पांच गेंटे के लिए जमने के लिए रख देंगे पांच गेंटे हो चुके हैं कुलफी जम कर त्यार है देखा आपने कितनी असान है घर पर मलाई कुलफी बनानी बहुत ही टेस्टी मलाई कुलफी बन कर त्यार है लग रही है ने बिलकुल मार्केट जैसी इसे सर्व करना भी बहुत असान है और खाना भी असान है और बहुत ही टेस्टी कुलफी घर पर बन कर त्यार हो जाती है तो अगर आपने अभी तक इस रेस्पी को नहीं बना कर देखा तो आप जरूर ट्राई करें कुलाब की पंख अब चाहिए वीडियो मिलती हूँ एक और नए रेस्पी के साथ तब तक के लिए देखते रहें मॉनिकास डियाईवाई